आज मैं आपको बुक से एक्सरसाइज कराऊंगी तो ओपें यूर बुक और चैप्टर नमबर वन इस पोर डिजिट नमबर स्टेरेंट्स प्रिविएस वीडियो में मैंने आपको नमबर नेम पढ़ाया था प्लेस वैल्यू पढ़ाया था ठीक है? आज मैं आपको बुक की एक्सरसाइज नमबर वन यानि वन पॉइंट वन पढ़ाऊंगी काउंट एंड राइट दा नमबर देन ड्रॉप बिट ओन दा अबैकर्स ओके? आपकी एक्सरसाइज ए है सबसे पहले आप समझ लिजे इसको आपकी बुक में जो डाइग्राम बने हुए है इसको कैसे आइडेंटिफाई करना है तो मैंने एक कॉपी पे बना लिया है आप इसको देखिए जो छोटे-छोटे से फीगर बुक में आपके बने हुए है इसको हम once, किस से identify करेंगे, once से, okay, then, यह जो बना है, इसको हम tens, tens से identify करेंगे, and then, one, two, three, four, यह वाले जो figure है, इसको हम hundred से show करेंगे, and either, इसको हम thousand से identify करेंगे, तो अब इसी के throw, हम इसको solve करते हैं, okay, तो यह जो छोटे वाले figure थे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, यह हमारा once होगा, तो सबसे पहले इसको देख लिजे कैसे पढ़ते हैं, once, tens, hundred, thousand, ठीक है, यानि, once, tens, hundred, thousand, हम इदर से start करेंगे, 2458, मैंने बताया था आपको, कि once and tens को साथ में पढ़ते हैं, तो 2458, okay, अब इसको हम कैसे solve करेंगे, यहाँ eight थे figure, हमने यहाँ eight लिख दिया, once वाले box में, and यह जो अब एकस chart है, इसमें हम, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight circle, draw कर लेंगे, अब देखते हैं, tens, tens के लिए हमने यह वाला show किया है, यह figure है आपके में, तो tens में आप, one, two, three, four, five, five, tens में लिख देंगे, and यहाँ पे भी five circle, draw कर देंगे, one, two, three, four, five, okay, अब देखते हैं, hundred, hundred में four है, one, two, three, four, four figure है, hundred में ऐसे है, show किया, तो four, four hundred में लिख देंगे, और यहाँ पे four circle, draw कर देंगे, one, two, three, four, okay, अब आते हैं, thousand, thousand में two है, यानि कि हमने thousand के लिए यह identify किया है, आपके book में यह figure है, तो यह आपका thousand है, यानि one, two, two हमने thousand में लिख दिया है, और thousand वाली line में one, two, two circle, draw कर लिया है, तो अब हम इसको read करेंगे, two, four hundred, fifty, eight, okay, अब हम b वाले पे आते हैं, तो once, once में हमने यह छोटे वाली figure once के है, तो यहाँ पे once दिया है, one, two, three, four, five, six, once में six लिख लेंगे, अब आते हैं ten, ten के लिए यह identify है, यह show किया है आपके book में, अब देखिए आपके book में यह figure बना है, नहीं बना है, it means यहाँ पे tense नहीं है, tense नहीं है, यहाँ पे once दिया हुआ है, जहाँ पे tense नहीं लिखा होता है, वहाँ पर जहाँ पे one, मत्तब जो number नहीं होगा, जो figure नहीं बना रहेगा, उसमें हम zero लिख देंगे, ओके, अब आते हैं hundred, one, two, three, four, five, hundred में यह figure है, तो one, two, three, four, five, यहाँ पे tense नहीं लिखा है, तो हमने tense में zero लगा दिया, अब hundred, hundred के लिए यह figure है, तो one, two, three, four, five, five, hundred में हमने लिख दिया, अब हम once में six है, six circle लिख ड्रॉ करेंगे, one, two, three, four, five, six, and tense में zero है, कुछ नहीं है, तो छोड़ देंगे उसको वैसे, hundred में five, hundred के यह line है, one, two, three, four, five, अब हम thousand देखेंगे, thousand में one figure है, यहाँ पे हमने thousand के लिए यह वाला figure शो किया है, तो thousand में one figure बना है, तो हम यहाँ one लिख देंगे, और यहाँ इस line में one circle ड्रॉ कर देंगे, जहाँ पे जो figure नहीं दिया होगा, इन में से आप देखेंगे, जो figure नहीं दिया है, जिस भी one, so, ten, so, hundred हो, यह thousand हो, जो figure नहीं होगा, वहाँ पे हम zero लिख लेंगे, thousand में one था, हमने one लिख दिया, अब हम इसको one, five, zero, six, लिख देंगे, तो हम इसको कैसे rate करेंगे, one थाउजन, five, hundred, six, okay, c, d, e, f, यह आप खुछ से solve करेंगे, तो आप देख लिजे, इसमें पहले figure कौन सा दिया है, छोटे वाले figure once के है, once का दिया हुआ है figure, tense के लिए यह वाला figure है, तो हम tense में यह figure है, लिख लेंगे, hundred, hundred के लिए यह figure शो है, तो हम इसको hundred में लिखेंगे, और यहाँ पे भी circle करते जाएंगे, and thousand में यह है, हम thousand में लिख देंगे, d में देखिए, once, once में छोटे वाले figure है, हम लिख लेंगे, यह tense का है, लिखा हुआ है, लिख दिया, अब देखिए, hundred, hundred के लिए यह वाले figure था, यहाँ पे नहीं show हो रहा है, it means यहाँ पे hundred नहीं है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, अभी हमने बताया था आपको इस वाले figure में, जहाँ पे जो नहीं figure होगा, महाँ पे हम zero लिखेंगे, तो हम यहाँ पे hundred में zero लिख देंगे, तो one, two, three, four, five, यहाँ five लिखेंगे, five circle बनाएंगे, tens में one, two, three, four है, four लिख देंगे, hundred नहीं दिया है, तो zero लिख देंगे, और one, two, three, three thousand में है, तो three लिख देंगे, ऐसे ही हम one, two, three, four, five circle कर देंगे, 10s में 4 है तो 1, 2, 3, 4 circle करेंगे 0, 100 में कुछ नहीं है छोड़ देंगे 1000 में 3 1, 2, 3 अब हम इसको लिख लेते हैं 3, 0, 4, 5 इसको read करेंगे 3045 ओके ऐसे ही E वाला और F वाला हम ऐसे ही करेंगे इसमें देखिए 1s वाला figure नहीं है 10s वाला भी नहीं है 100 और 1000 वाला है तो हम इसको 100 और 1000 वाला करेंगे और 1s और 10s में 0 करेंगे इधर देखिए 1s 1s यहाँ पे नहीं दिया है 1s में हम 0 कर देंगे 10s में जितने है figure count करके लिखेंगे 100 में भी वैसे ही करेंगे तो इस्टुडेंट बाकी आप खुद से बुख में इसको करोगे ओके थैंक यू